सफलता के सर्वोच्च शिखर तक पहुंचने के पीछे कई संघर्षपूर्ण कहानियां होती हैं और उसको सफल बनाने के लिए अनगिनत जिंदगानियों का योगदान भी होता है। All India Institute of Medical Sciences यानी AIIMS के दो हज़ार अठारह के M B B S entrance examination की TOPPER eliza bansal के मामले में ऐसा ही है। ग्यारह साल की छोटी उम्र में एलिजा ने जब डॉक्टर बनने का सपना देखा था तो पंजाब के सुदूर संगरूर जिले के लहरगग्गा एक छोटा सा कस्बा है, वहां किसी ने सोचा नहीं था कि यह लड़की एक दिन भारत के सर्वोच्च मेडिकल संस्थान में दाखिले के लिए सर्वोच्च स्थान को प्राप्त करेगी और आज उसने यह सफल कर दिखाया है। वह कार्डियोलॉजिस्ट बनकर देश के उन लोगों की सेवा करना चाहती है जो उसके कस्बे में और उसने अपने देश में नहीं देखा था। AIIMS M B B S दो हज़ार अठारह के एंट्रेंस एग्जामिनेशन की टॉप पर eliza bansal का मानना है कि TOPPER क्या होता है, एक एवरेज स्टूडेंट ही TOPPER बन जाता है। एक दिन वो भी एक एवरेज स्टूडेंट थी और आज TOPPER बन गई है। इसके लिए वो कहती हैं कि स्टूडेंट को मेहनती होना होगा। वो खुद आठ से दस घंटे तक लगातार मेहनत करती थी। हाँ, बीच बीच में रिफ्रेशमेंट और एंटरटेनमेंट का ब्रेक जरूरी है। eliza bansal ने पत्रकारों से बातचीत करने में बताया है कि AIIMS के एंट्रेंस एग्जामिनेशन की तैयारी के शुरुआती समय एवरेज स्टूडेंट के लिए बहुत खराब होता है। वो खुद नहीं जानते हैं कि क्या करे क्या नहीं करे, और यदि आपके पास कोई मेडिकल बैकग्राउंड नहीं है और एबल कंप्लीटली एक्सपीरियंस्ड गाइडेंस नहीं है तो आपके सामने बहुत सारी डिफिकल्टियां आती हैं या केवल डिफिकल्टियां ही आती हैं। तो इसका मतलब क्या है, आप हार मान के बैठे नहीं बल्कि स्टार्ट करें। हाँ, यह जरूरी है कि स्टार्ट हमेशा हार्ड होता है, लेकिन लीडिंग तो यही करता है। डॉक्टर बनने के लिए eliza bansal ने हर तरह के कष्ट सहे, वह भी किसी पर किसी तरह का दुख या तकलीफ जाहिर किए बगैर। लड़की होने के कारण उन्हें परेशानी होती थी। दूसरी बात थी, पंजाब के सुदूर शहर संगरूर के छोटे से कस्बे लहरगग्गा की वासी होने के कारण उनके पास कोचिंग की कोई अच्छी सुविधा नहीं थी। साधारण पृष्ठभूमि का होना एक और बड़ी चुनौती थी। वह खुद कहती हैं कि उन्हें पास के शहर पटियाला में जाने के लिए डेढ़ घंटे का समय लगता था ताकि वीकेंड में कोचिंग क्लास को अटेंड कर सके। छोटे से शहर में रहने के बावजूद एलिजा ने बड़े सपने को देखने से नहीं रोका। वह जानती थी कि उसका कस्बा लहरगग्गा नशे के लिए बहुत ही कुख्यात है, वहां पर घंटों लाइन नहीं रहते हैं और लड़कियों को दूसरे निगाह से देखा जाता है। बावजूद इसके उस उन्होंने कहा कि इस बैकवर्ड एरिया में रहने के बावजूद मैंने अपने आप को बाउंस बैक करना तय के लिए तैयार रखा।
फुर्सत के अपने दो पल eliza bansal किताबों को पढ़ने और मूवी तथा सीरियल को देखने में बिताती हैं। एलिजा का कहना है कि आप AIIMS और अन्य मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो तो स्ट्रेस होना सबसे कॉमन प्रॉब्लम है और यह एक निगेटिव थॉट भी है। डी स्ट्रेस होकर नॉर्मल तरीके से पढ़ने के लिए प्रत्येक स्टूडेंट को कुछ न कुछ क्रिएटिव करना होगा और एलिजा बताती हैं कि इसके लिए मूवी देखने के अलावा आप म्यूजिक भी सुन सकते हैं। AIIMS के एंट्रेंस एग्जामिनेशन के शुरुआती दौर में बेहतर और बेसिक पढ़ाई करने के लिए सत्रह साल की एलिजा बताती हैं कि आप बायोलॉजी पेपर की तैयारी के लिए N C E R T के बेसिक फैक्ट्स को रट लें। क्लास टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ आपके लिए काफी मददगार होते हैं। इसके अलावा केमिस्ट्री में आप कोई भी बुक को चुन सकते हैं, जैसे नरेंद्र अवस्थी और एम एस चौहान हो गया। फिजिक्स के लिए वो एच सी वर्मा को प्रीफर करती हैं, लेकिन वो बताती हैं कि आप डी सी पांडे के बुक को भी पढ़ सकते हैं। आज दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की एलिजा अपनी सफलता का श्रेय अपने मम्मी रेणु बंसल और अपने पिता विजय बंसल को देती है। कहती हैं कि लहरगग्गा में जब लोग उनकी बातों को नहीं मानते थे तो उनके माता पिता ने उनका सबसे ज्यादा ख्याल रखा और उनको सबसे ज्यादा सपोर्ट किया। माँ जहां घर पर, वहां पिताजी ने आर्थिक रूप से किसी तरह की कमी होने नहीं दिया। इसीलिए आज सफलता के सर्वोच्च मुकाम पर होने के कारण वो अपने माता पिता के ऋणी हैं। अपनी छोटी सी उम्र में eliza bansal ने अनेक अद्भुत उपलब्धियां हासिल की हैं। क्लास टेंथ के एग्जामिनेशन में उन्होंने सौ परसेंट मार्क्स D A V school से प्राप्त किया था और क्लास ट्वेल्थ के एग्जामिनेशन में चौरानवे पॉइंट छह परसेंट मार्क्स उन्होंने प्राप्त किया था। उनकी एक बहुत बड़ी उपलब्धि All India Institute of Science Bangalore द्वारा आयोजित किए जाने वाले किशोर वैज्ञानिक प्रोत्साहन योजना में सर्वोच्च स्थान प्राप्त करना है। एलिजा खुद बताती हैं कि उन्होंने इसी साल नीट के एग्जामिनेशन में एक सौ छियानवेवां स्थान प्राप्त किया था। भारत की युवा पीढ़ी में रोल मॉडल बन के उभरी सत्रह साल की eliza bansal बताती हैं कि AIIMS के एंट्रेंस एग्जामिनेशन में सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं है और इसका कोई रटा रटाया फॉर्मूला भी नहीं है। यदि आप मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशन का preparation करना चाहते हैं और वह भी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट, तो आपको किसी कोचिंग संस्थान की मदद लेनी है तो ले लीजिए, लेकिन self study is the best for M B B S preparation, जैसा कि उन्होंने बताया है। वो कहती हैं कि अपने ऊपर भरोसा रखना ही सबसे बड़ी चीज है और इसके अलावा आप कंटिन्यूअसली मॉक टेस्ट में भाग लीजिए और मॉक टेस्ट में होने वाली गलतियों को सीख गलतियों से सीखिए और उसके बाद आप उसमें सुधार लाइए।
I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my town. I don't know how I'm the prince here, man. All we talk about is checks. Cash.